नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
बॉलीवुड एक्ट्रेस रानी मुखर्जी हाल ही में गोवा में चल रहे चौपनवें international film festival of India के मंच पर पहुंची। यह रानी ने कहा कि आमिर खान स्टारर लगान एकमात्र ऐसी फिल्म है जिसका हिस्सा न बन पाने का उन्हें मलाल है। एक इंटरेक्टिव सेशन के दौरान रानी ने बताया कि उन्होंने पहले से ही एक फिल्म साइन की हुई थी जिसके 20 दिनों की शूटिंग बाकी थी। इस फिल्म के चलते वो लगान का हिस्सा नहीं बन पाई। 2001 में रिलीज हुई लगान साल की तीसरी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी। इसका कलेश सनी देओल स्टारर गदर एक प्रेम कथा से हुआ था। इवेंट में रानी ने कहा, एकमात्र फिल्म जिसका हिस्सा न बन पाने का मुझे अफसोस है वो है आमिर खान की लगान। मैं उस समय एक दूसरी फिल्म कर रही थी जिससे लगान की डेट्स कलेश हो रही थी। वहीं आमिर इस फिल्म से बतौर प्रोड्यूसर डेब्यू कर रहे थे। उन्होंने मुझसे कहा कि वो इस फिल्म को कुछ अलग तरीके से शूट कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि उनके सारे एक्टर्स छह महीने तक एक ही जगह पर बने रहे। रानी ने आगे कहा, चूंकि मैं पहले से ही एक फिल्म में काम कर रही थी तो पूरा टाइम लगान को नहीं दे सकती थी। आमिर का कहना था कि वो मुझे बीच में दूसरी फिल्म के लिए नहीं जाने दे सकते, वरना दूसरे कलाकारों को अच्छा नहीं लगेगा। आमिर से बात करने के बाद मैंने दूसरी फिल्म के प्रोड्यूसर से भी पूछा कि क्या मैं इस फिल्म को छोड़ सकती हूँ, क्योंकि आमिर मेरे करीबी दोस्त हैं और मुझे उनकी फिल्म का हिस्सा बनना है। पर प्रोड्यूसर ने भी मुझे जाने से मना कर दिया। फिल्म लगान 2001 में रिलीज हुई थी। आशुतोष गोवारीकर निर्देशित इस फिल्म में आमिर खान ने लीड रोल प्ले किया था। फिल्म बहुत बड़ी हिट साबित हुई थी। इसने इंटरनेशनल मार्केट में भी काफी नाम कमाया था।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।